मैं जिस भी आइटम को टच करूँगी मैं उसके बरवे फैक्ट जान सकती हूँ या फिर मैं जब भी कोई आइटम टच करूँग तो मेरी मेमरी को जाएगी मुझे लगता है ये वाल अप्शन जाद सही है सु मैं ये वाल अप्शन चूज़ करूँगी देखो मुझे मेरे बड़ी किफ मिला क्या मिला ये किफ्ट मेरे पैर्ट्स ने मुझे दिया है और ये एक डिजाइनर बैग है पैर्ट्स बॉर्ट इट फ्रॉम एचीप शॉप निया तुम ये अजीब सा फेस क्यों बना रही हो कुछ नहीं ये बैग बहुत ही क्यूट है थैंक्स वैसे ही बहुत एक्सपेंसिव भी है मॉम क्या है सही है कि मेरे यान के साथ बीश में जाओ सिर्फ थोड़ी दियर के लिए दियर तुम्हें पता है न कि मुझे कैसा फील होता है जब तुम पानी बिजाती हो मॉम मुझे पता है कि आपको एक अजीब सार डरे कि मुझे शाक खा जाएगा बैट मॉम ऐसा पक्कन नहीं होता है मैं प्रॉमिस करती हूँ नो डियर ऐसा हो सकता है मैं रिस्क नहीं ले सकती तुमफा नहीं जाओगी वहां तुम सेफ नहीं हो मॉम सिर्फ एक बार टुक्यू फ्रॉम यर मॉम क्या हो एडियर तुम मुझे ऐसे क्यो देख रही हो नो कुछ नहीं आप सही कह रही हो अके डियर इस सिस्टम को तोरना होगा एड़ निया देखो मैं यहां हूँ वैसे तुम सही कह रहे हो, मुझे बीच पे जाना चाहिए, क्योंकि मुझे थोड़ी फ्रेश एर चाहिए चलो निया, अब तुम्हें रियल में पानी में आना होगा क्या हो निया, कुछ गलत है? आ, कुछ अजीब सा था, कुछ नहीं तुम्हें लगता है कि तुम मर्मेड में चेंज हो रही हो, जो तुम्हारी मॉम ने उन्हें रियल मॉम से लिया था? येस, मुझे ऐसा ही लगता है, क्योंकि मेरी मॉम मुझे कभी प्यान नहीं करती है और वो कभी भी ये नहीं चाहती थी कि मैं बीच पे आउँ कहीं, ये वो स्टोरी तो नहीं तुम सच में स्टोरी पे बिलीफ करते हो मेरा मतलब है कि तुम्हें एक मर्मेड में चेंज होने वाली हो ये पकका सिस्टम कुछ गलत बता रहा है तुम सही कह रहे हो, मेरे हेर्स ऐसे ही वाइट हो रहे होंगे तुम कोई स्मेल नहीं आ रही है है सीक्रेट वीडियोस ओफ यू ये कोई दिलेचे, ऐसा कोई नहीं सकता मॉम की फोन में ऐसा कुछ नहीं हो सकता है वेट, ये क्या है? निया, तुम क्या देख रही हो? क्या तुम कोई वीडियो देख रही हो? नो मॉम मैं तो बस आपके टेक्स रूइट कर रही थी टेक्स में ये लिखा था कि डॉक्टर ने कहा कि एमर्जेंसी है कि आपको ये फोन मुझे इदर दो I'm really sorry मॉम बहुत लेट हो चुका है इसलिए मैं सोने जा रही हूँ इतनी जल्दी चारे ये उस होने के लिए अभी तो सिफ 6 बज़े हैं क्या तुम्हारे हेर्स वाइट में शेंज हो रहे हैं हमें डॉक्टर के पास जाना चाहिए चलो क्या तुमने नोटिस के कि तुम्हारे हेर्स सच में शेंज हो रहे हैं डियर सच बताना और मुझे लगता है कि ये मेरे निव शैंपू की वज़े से हुआ है जर आपना मूँ खोलना और डक्टर मुझे बहुत प्यास लगती है मैं पानी पीके आ दी हूँ जल्दी आना डियर मुझे यासे भागना होगा रियल मॉम बिहाइंड दूर मॉम